5Gi जी हाँ ये इंडिया का खुद का बनाया हुआ 5G होने वाले, यानी कि made in India 5G। इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो के अंदर बात करी थी और आप में से काफी सारे लोगों ने बोला था 5Gi के ऊपर वीडियो बनाई, तो पब्लिक डिमांड पे इस वीडियो को बना रहे हैं। और वीडियो अगर आप लोग को पसंद है, इंटरेस्टिंग लगे, कुछ भी यहाँ से जानो सीखो, तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और वीडियो को भी आप शेयर कर सकते हो। लेकिन सबसे पहले एक बात इंपॉर्टेंट आपको बता देने वाला हूँ, जो 5Gi का जो स्टैंडर्ड होता है ना, इसे स्टैंडर्ड को इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन ने अप्रूव किया था अभी नवंबर 2020 के अंदर। और क्या आप लोगों को मालूम है, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन ने सिर्फ तीन स्टैंडर्ड्स को ही अप्रूव किया है। दो स्टैंडर्ड्स है 5G के, जो थ्री जी पी पी ऑर्गेनाइजेशन के आते हैं, जो कि यूरोप की ऑर्गेनाइजेशन है, और उन्होंने इसे एक स्टैंडर्ड ग्लोबल 5G के रूप में एक्सेप्ट किया था। और इसके बाद सिर्फ इंडिया का जो 5Gi आता है ना, वहां पर इसे इंप्लीमेंट किया गया है। और ये जो नया 5G का जो स्टैंडर्ड है ना, इसको प्रपोज किया था टी एस डी एस ने, यानी कि जिसका मतलब है telecommunication standard development society of India. और ये जो टी एस डी एस है ना, इसे हम थ्री जी पी पी ऑर्गेनाइजेशन के तरीके से समझ सकते हैं। ये बस ये इंडिया की और जो थ्री जी पी पी होती है ना, जो कि ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को उन्होंने डिफाइन किया था, वो यूरोप की है। और जो ITU होती है, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जो मान्यता देती है कि ये स्टैंडर्ड है या नहीं है। वहीं बात करें 5Gi की, तो उसका जो डेवलपमेंट है ना, इंडिया में IIT Hyderabad और IIT Madras ने यहाँ पे किया था। और देखा तो इसके पीछे की टेक्नोलॉजी काफी हद तक 5G जैसी ही है। इवन यहाँ पे जो 5G के जो बैंड्स और जो स्पेक्ट्रम होते हैं ना, वही यहाँ पे यूज किए जाते हैं। 700 मेगाहर्ट्ज से लेकर 56 गीगाहर्ट्ज तक की यहाँ पे रेंज डिसाइड की गई है। और देखा जाए तो यहाँ पे आपको लो बैंड, मिड बैंड और अप टू 36 गीगाहर्ट्ज तक इसकी टेस्टिंग की गई है। यहाँ तक की बात करें जो जैसे आपको रेगुलर 5G देखने को मिलेगा आने वाले समय में या बाहर दूसरी कंट्रीज में देखने को मिल रहा है, सेम वैसी ही फ्रीक्वेंसीज पे इंप्लीमेंट किया जाएगा। इवन जो ऑक्शन होने वाला है अपकमिंग, जिसमें जियो, एयरटेल, वोडाफोन पार्टिसिपेट करेंगे, तो उसके अंदर भी जो ऑक्शन के अंदर जो स्पेक्ट्रम आएगा, तो उसी स्पेक्ट्रम का यूज करके 5G आपको इंप्लीमेंट किया जा सकता है। ये एक सबसे अच्छी चीज है। और सबसे खास बात यहाँ पे है कि यहाँ पे आप लो स्पीड 5G और जो ultra high speed millimetre wave वाला 5G होता है ना, उसको भी यहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। ये काफी ज्यादा कमाल की बात है। और देखा जाए तो ITU जो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन है ना, इन्होंने 2016 में कुछ स्टैंडर्ड डिसाइड किए थे। कोई भी अगर 5G का स्टैंडर्ड आता है और वो इन इन चीजों को फॉलो करता है तो उसे मान्यता दी जा सकती है, जैसे कि download speed 20 gigabit per second, upload 10 gigabit per second, latency user के प्लेन में 1 मिली सेकंड या उससे कम। ये कुछ स्टैंडर्ड डिसाइड किए गए थे, जो भी चीज इसको फॉलो करेगी उसको यहाँ पे दिया जाएगा। और ऐसे बहुत सारी चीजें थी। और इंडिया का जो 5G आया ना, इसने सारे जो रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं ना, उन्हें यहाँ पे जाके सबको फॉलो कर लिया। तो देखा जाए तो इससे आप कह सकते हैं कि जैसे बाहर उन्होंने 5G निकाला था, वैसे यहाँ का 5G है। लेकिन बात करें इसकी जो पीछे को डेवलप करने की जो फिलॉसफी थी ना, वो काफी इंटरेस्टिंग थी। यानी कि इंडिया काफी डेवलपिंग नेशन है और अभी भी यहाँ पे देखा तो रूरल एरियाज में नेटवर्क कवरेज अच्छा नहीं आता, तो पूरे इंडिया को एक साथ किस तरीके से हम 5G बना सकते हैं, यहाँ पे 5Gi काफी बड़ा रोल प्ले कर सकता है। इवन सबसे बड़ा फीचर जो 5Gi के पास है ना, वो है लार्ज कवरेज एरिया।
यस, इसको इंप्लीमेंटेशन करना काफी ज्यादा सस्ता पड़ता है। इसके साथ ही लेटेंसी भी इसके अंदर आपको काफी कम देखने को मिलती है। इसके साथ जो आईओटी वाले प्रोडक्ट्स है उसको भी यहाँ पे इंप्लीमेंट किया जा सकता है और ज्यादा से ज्यादा एरिया को हाई स्पीड मिलीमीटर वेव से भी कवर किया जा सकता है। और ये कुछ खास फीचर है जो आपको 5Gi में देखने को मिल रहे हैं। इवन यहाँ पे आपको इनहेंस स्पेक्ट्रल एफिशिएंसी और ब्रॉडबैंड एक्सेस भी देखने को मिलता है। और सबसे बड़ी चीज ये कि यहाँ पे आपको जो पावर एफिशिएंसी होती है ना, वो भी यहाँ पे देखने को मिल रही है। इसके साथ ही जो 5Gi है, एम आई एम ओ यानी कि मल्टीपल इनपुट मल्टीपल आउटपुट को भी सपोर्ट करता है। इसे आप कुछ कैरियर एग्रीगेशन जैसा समझ सकते हैं, जिसके अंदर किसी भी डिवाइस में अगर 5G आया है तो वो क्या करेगा कि मल्टीपल इनपुट मल्टीपल आउटपुट ले पाएगा, जिससे आपको कंसिस्टेंटली ज्यादा अच्छी स्पीड देखने को मिलेंगी। ये काफी अच्छा फीचर है। इसी के साथ ही 5Gi की जो रिलायबिलिटी है वो भी अल्ट्रा रिलायबल केस में आती है, यानी कि इसकी जो रिलायबिलिटी वो है 99.99999% और अल्ट्रा लो लेटेंसी के अंदर आता है, यानी कि कंट्रोल प्लेन में 10 मिली सेकंड की लेटेंसी और यूजर की प्लेन में 1 मिली सेकंड और उससे कम की लेटेंसी देखने को मिलती है। यहां तक कि ये जो 5Gi है इसे NB-IoT वाली चीज में भी इंप्लीमेंट किया जा सकता है, यानी कि छोटे-छोटे IoT वाले गैजेट्स होते हैं ना, उसको 5G network से भी कनेक्ट किया जा सकता है, और जो थोड़े बड़े होते हैं जो नैरो बैंड के अंदर आते हैं उन्हें भी, यहां तक कि एटीएम मशीन के साथ भी इस चीज को इंप्लीमेंट किया जा सकता है और 5Gi network को यहाँ पे कनेक्ट किया जा सकता है। तो देखा तो बहुत ही अच्छे तरीके से इस टेक्नोलॉजी को डेवलप किया है इंडियन इंजीनियर्स ने, बहुत ही एफिशिएंट तरीके से बहुत ही कमाल की टेक्नोलॉजी डेवलप करी है, जिसको इंप्लीमेंट करने का भी खर्चा कम आता है और एडवांस तो ये है ही काफी अच्छे लेवल पे। लेकिन अब बात आती है क्या ओवरऑल इंडिया में इसका इंप्लीमेंटेशन देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। इस पे जो कहानी वो थोड़ी सी अलग हो जाती है। जियो, एयरटेल, वोडाफोन आइडिया इनिशियली इन सब लोगों ने मना कर दिया था कि इस स्टैंडर्ड को वो अपना नहीं सकते। फिर बाद में चल के ये बात भी पता चली कि जो एयरटेल है वो ऑलरेडी काफी सारी दूसरी कंपनी के साथ पार्टनरशिप कर रही है और जितनी भी बड़ी-बड़ी टेलीकम्युनिकेशन वाली जो कंपनीज होती है, जैसे बात करें नोकिया, एरिक्सन, सैमसंग, क्वालकॉम, ये जो टेलीकम्युनिकेशन के जो इक्विपमेंट्स बनाते हैं ना, ये इनकम्पैटिबल है करंट 5Gi network से। ये 3GPP के जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स होते हैं उन्हें फॉलो करते हैं और अभी मार्केट में ऐसे इक्विपमेंट्स नहीं है जो करंट 5Gi को इंप्लीमेंट कर सके। ये एक इंपॉर्टेंट बात होती है। इसके साथ ये भी एक प्रॉब्लम सामने है कि मार्केट में अभी भी कोई भी ऐसा 5G phone मौजूद नहीं है जो कि 5Gi network को सपोर्ट कर सके। ये यहाँ पे एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम के रूप में सामने आता है, क्योंकि जब तक मार्केट में प्रोडक्ट्स नहीं होंगे 5Gi का यूज करने के लिए तब तक इस चीज को इंप्लीमेंट नहीं किया जा सकता। और देखा जाए तो एयरटेल ने यह भी बोला था कि करंटली ऑलरेडी उन्होंने 5G network में ऑलरेडी इतना इन्वेस्ट कर दिया कि अब वो दूसरे नेटवर्क में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। और एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये भी है कि दोनों जो नेटवर्क्स होते हैं ना वो एक दूसरे के साथ इनकम्पैटिबल है, यानी कि अगर मैं 5Gi को इंप्लीमेंट कर दूंगा तो वो ग्लोबल के जो 5G Standards हैं दूसरे 3GP वाले उनके साथ वो इनकम्पैटिबल रहेगा, और 3GPP वालों को इंप्लीमेंट करूंगा तो वो 5Gi के साथ इनकम्पैटिबल रहेंगे।
ये प्रॉब्लम रहेगी। और उन्होंने ये भी बोला था कि अगर हम खुद का नेशनल लेवल का अगर 5G इंप्लीमेंट कर दे तो वो जो ग्लोबल रेस होती है ना 5G की, उसके साथ नहीं रह पाएगा। यानी कि फिर 5Gi को अगर हम इंडिया में इंप्लीमेंट करते हैं तो अगर कोई इंडिया से अगर बाहर जाता है तो सिर्फ डिवाइसेस में शायद 5G इनकम्पैटिबल हो जाए, और बाहर से कोई इंडिया में आता है तो इंडिया में वो 5G का मजा नहीं ले पाएगा। इस टाइप से जो प्रॉब्लम है वो आ सकती है। इसके साथ जियो ने इस चीज़ को सपोर्ट किया है यहाँ पे, और उन्होंने बोला कि वो रिसर्च करेंगे और पता लगाए कि दोनों को एक साथ किस तरीके से कंपेटेबल बनाया जा सकता है। वहीं बात करें टीएसडीएस की, तो उनका ये कहना है कि जो नया 5Gi का जो स्टैंडर्ड होता है ना, ये क्या हो सकता है कि ऑलरेडी जो पहले जो इक्विपमेंट्स है ना उनके साथ कंपेटेबल हो सकता है, बस पुराने इक्विपमेंट्स के अंदर आपको एक सॉफ्टवेयर अपडेट रिलीज करना है, जिसके बाद से वो जो इक्विपमेंट्स होते हैं ना वो 5G के कंपेटेबल हो जाएंगे। Even department of telecom, DOT और टीएसडीएस दोनों इस फेवर में कि इंडिया में खुद का नेशनल लेवल का खुद का अपना बनाया हुआ 5G को इंप्लीमेंट किया जाए। लेकिन ये चीज उन्होंने आगे कंपनीज वगैरह के ऊपर सौंप दी कि वो किस तरीके से इसको इंप्लीमेंट करते हैं, और ये भी बोला कि वो आगे चल के इसके यूज केसेस वगैरह प्रेजेंट करें और ये दिखाए कि दोनों नेटवर्क को हम क्या साथ में इंप्लीमेंट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो यार ये भी काफी अच्छी चीज है। और ऐसा भी हो सकता है कि अभी देखा जाए तो आपको नॉर्मल 5G देखने को मिले, 5G ऐप बाद में देखने को मिले, या फिर ये भी हो सकता है कि जब 5Gi की इंडिया में जब रियल वर्ल्ड में एंट्री हो तो हो सकता है डायरेक्टली वो मोबाइल फोन्स में देखने को मिले, वो एटीएम मशीन या फिर आईओटी वाले जो डिवाइसेस होते हैं वहां तक उसकी एंट्री देखने को मिले। और ये भी हो सकता है कि आने वाले समय में कंपनीज कुछ ऐसा करे कि 5Gi को जो 3GPP वाला जो ओरिजिनल 5G होता है ना उसके साथ इसकी कंपेटिबिलिटी बिठाने की कोशिश करे, क्योंकि अभी तो इनकम्पैटिबल है, लेकिन कुछ ऐसी चीज कर दे कि एक ही डिवाइस के अंदर मल्टीपल फीचर आ जाए, नॉर्मल 5G और जो 3GPP वाला 5G होता है वो, उसके बाद इस चीज को इंप्लीमेंट करना शायद थोड़ा और बेटर हो जाए। तो जी हाँ, अभी देखा है तो अभी डेवलपमेंट फेज के अंदर है, अभी भी जो फ्यूचर का जो रोड मैप है वो क्लियर नहीं कि 5Gi किस तरीके से आएगा और किस तरीके से इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। लेकिन देख के अच्छा लगता है कि इंडिया की तरफ से प्रॉपर ग्लोबल या इंटरनेशनल लेवल का एक स्टैंडर्ड आ चुका है, बस उसके रोल आउट और उसको इंप्लीमेंटेशन करना इसके ऊपर एक सवाल है। देखते आने वाले समय में क्या रहता है, क्या जियो एयरटेल इसको इंप्लीमेंट करती है कि नहीं करती, आने वाला फ्यूचर काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। लेकिन जो चीज है ना वो काफी ज्यादा कमाल की थी और जो इन्फॉर्मेशन आई थी 5G से रिलेटेड वो यहाँ पे मैंने आपको देने की कोशिश करी है। बाय द वे आप लोगों को ये 5G का कंसेप्ट कैसा लगा ये बात मुझे नीचे कमेंट बताना ना भूलो। वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.